मंगलवार 22 मई को अबू धाबी के एक घर में आग लग गई। इस आग में छह लोगों की मृत्यु हो गई। यूएई कैपिटल के सिविल डिफेंस ने कहा कि Muazzaz area में लगी इस आग में सात लोग घायल हो गए। घायलों में दो की हालत नाजुक बनी हुई है। आग की सूचना मिलते ही दमकल, पैरामेडिक्स और पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिसके बाद तुरंत ही आग पर काबू पा लिया गया। अथॉरिटी ने कहा कि आग लगने के कारणों का पता लगाने के लिए जांच की जा रही है। अधिकारियों ने निवासियों से केवल आधिकारिक स्रोतों से जानकारी प्राप्त करने और घटना के बारे में अफवाहें फैलाने से बचने का आग्रह किया। संयुक्त अरब अमीरात में The Federal National Council यानी एफएनसी ने वर्क परमिट के ड्यूरेशन को सात से बढ़ाकर तीन साल करने की मंजूरी दे दी है। वर्तमान में यूएई में केवल दो वर्ष के लिए ही वर्क परमिट जारी किया जाता है। Ministry of Human Resources and Emiratisation के द्वारा जारी किए गए इस परमिट की वैलिडिटी समाप्त होने के बाद काम करने की अनुमति नहीं होती है। बताया जा रहा है कि वर्क परमिट के लिए कामगारों पर पड़ने वाले बोझ को कम करने के लिए ये फैसला लिया गया है। वर्क परमिट की वैलिडिटी समाप्त होने के बाद ही तुरंत रिन्यू कराना पड़ता है, क्योंकि रिन्यू नहीं होने पर इसे कानूनी अपराध माना जाता है। FNC committee on financial, economic and industrial affairs के द्वारा एक रिपोर्ट सबमिट की गई थी, जिसमें वर्क परमिट की वैलिडिटी को बढ़ाकर तीन साल करने का सुझाव दिया गया था। इसके अलावा यह भी कहा गया है कि कामगार को प्रोबेशन पीरियड के बाद कम से कम एक साल गुजारना होगा। यूएई के विदेश मंत्रालय ने अपना नाम बदलने की घोषणा की है। विदेश मंत्रालय और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मंत्रालय यानी Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation अब आधिकारिक तौर पर विदेश मामलों के मंत्रालय यानी Ministry of Foreign Affairs के रूप में माना जाएगा। इसके बाद पोर्टफोलियो संभालने वाले मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नाहयान को विदेश मंत्री कहा जाएगा। मंत्रालय ने अपने सोशल मीडिया नामों को पहले MoFAICUAE विदेश मामलों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मंत्रालय यानी Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation MOFA UAE यानी विदेश मंत्रालय Ministry of Foreign Affairs में बदल दिया है। देश में समय समय पर कई तरह के ड्रॉ आयोजित किए जाते हैं, जिनमें लोगों को करोड़ों का इनाम दिया जाता है। इसमें भारतीय समेत सभी प्रवासियों और निवासियों को भाग लेने का मौका मिलता है। यूएई में सोमवार को एक ऐसे ही गेम की घोषणा की गई जो काफी दिलचस्प है। एमिरेट्स ड्रॉ ने कहा कि उसका लेटेस्ट गेम फास्ट फाइव ग्राहकों के लिए काफी शानदार जीत दिला सकता है।
बताते चलें कि इस गेम में काफ़ी अच्छे प्राइज मिलेंगे। विजेता को अगले 25 सालों के लिए प्रति महीना पच्चीस हजार दिरहम के जीतने का मौका मिल सकता है। इसके अलावा तीन और प्रतिभागियों को पचहत्तर हजार दिरहम, पचास हजार दिरहम और पच्चीस हजार दिरहम जीतने का मौका मिलेगा। हर एक टिकट टू इन वह संभावना होगा जिससे जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यह FAST5 Game हर शनिवार को यूएई टाइम के हिसाब से नौ बजे रात को आयोजित की जाएगी। पहला गेम 27 मई को ब्रॉडकास्ट किया जाएगा। 25 दिरहम का टिकट खरीदकर इसमें भाग लिया जा सकता है। रास अल खैमा में एक पहाड़ पर हाइकिंग के दौरान एक टूरिस्ट ग्रुप अपना रास्ता भटक गए, जिसके बाद रेस्क्यू कर पर्यटकों के समूह को बचाया गया। पुलिस ने कहा, Wadi Naqb region से वापस आने की कोशिश करने के बाद तीनों पर्यटक भटक गए थे। Ras Al Khaimah police search and rescue department के प्रमुख मेजर अब्दुल्ला समन ने कहा कि बचाव अधिकारियों ने घाटी को स्कैन करने और खोए हुए पर्यटकों का पता लगाने के लिए हाईटेक इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया, जिसके बाद रेस्क्यू डिपार्टमेंट तुरंत दुर्घटना स्थान पर पहुंचे, प्राथमिक उपचार दिया और उन्हें अस्पताल ले जाया गया। अधिकारी ने निवासियों और पर्यटकों से हाइकिंग से पहले सभी रेलेवेंट गाइडलाइंस का पालन करने का आग्रह किया। दुबई ने अपने सबसे बड़े शॉपिंग वीकेंड के फिर से शुरू करने की घोषणा की। यह तीन दिन की सुपर सेल 3DSS 26 से 28 मई तक चलेगी, जिसमें शहर भर के आउटलेट्स और मॉल्स में ब्रांड्स पर 90% तक की छूट दी जाएगी। Dubai festivals and retail establishment यानी DFRE द्वारा आयोजित सीजनल शॉपिंग इवेंट में fashion, beauty, lifestyle, furniture, electronics आदि पर डील्स शामिल हैं। भाग लेने वाले शॉपिंग सेंटर में Mall of the Emirates, City Centre Mirdif, City Centre Deira, City Centre Me'aisem and City Centre Al Shindagha, Dubai Festival City Mall, Dubai Festival Plaza, Nakheel Mall, Ibn Battuta, Circle Mall, Mercato Town Centre, The Beach, Bluewaters, City Walk and The Outlet Village और कई अन्य मॉल्स शामिल हैं। माजिद अल फुत्तैम ने घोषणा की कि इसके शेयर रिवॉर्ड्स मेंबर्स के पास 300 दिरहम या अधिक खर्च करके एक मिलियन पॉइंट्स जीतने का मौका है। यूरोपियन यूनियन की ओर से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चलाने वाली कंपनी मेटा पर एक दशमलव तीन अरब अमेरिकी डॉलर यानी करीब दस हजार सात सौ करोड़ भारतीय रुपए का जुर्माना लगाया गया है। इसके पीछे की वजह कंपनी द्वारा यूजर्स का डेटा अमेरिका में भेजना था। बता दें कि ये डेटा प्राइवेसी को लेकर लगाया गया अब तक का सबसे बड़ा जुर्माना है। यूरोप में कड़े डाटा प्राइवेसी कानून लागू करने के बाद यूरोपीय यूनियन द्वारा किसी कंपनी पर लगाया गया यह अब तक का सबसे बड़ा जुर्माना है। इससे पहले अमेजॉन पर आठ सौ पैंसठ मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी लगभग सात मिलियन यूरो का जुर्माना डेटा प्रोटेक्शन के नियमों में उल्लंघन के लिए लगाया गया था। Irish Data Protection Commission ने मेटा को यूजर्स का पर्सनल डाटा अमेरिका भेजने से रोकने के लिए पाँच महीने का समय दिया है। साथ ही कंपनी को अमेरिका में स्टोर यूजर्स के पर्सनल डेटा को लेकर भी समाधान निकालने को कहा गया है। कश्मीर में 22 मई को शुरू हुई G20 tourism working group की मीटिंग का आज दूसरा दिन है। शेर कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में बैठक हो रही है। मीटिंग में शामिल होने आए डेलीगेट्स आज कश्मीर के कई खूबसूरत जगहें जैसे Pari Mahal, Chashma Shahi, Nishat garden, Polo View market घूमेंगे। इसके बाद डेलीगेट्स के लिए एक खास डिनर भी आयोजित किया जाएगा। इससे पहले सोमवार को शेरपा अमिताभ कांत ने कहा कि फिल्मों की शूटिंग के लिए कश्मीर से बेहतर कोई जगह हो ही नहीं सकती। हमारा फोकस इकोनॉमी को बूस्ट करने के अलावा फिल्म टूरिज्म बढ़ाने पर भी है। सरकार यहां आने वाले फिल्म मेकर्स की लोकेशन ढूंढने में, लोकेशन शिफ्ट करने में भी मदद करेगी। इस मीटिंग में पांच देश चीन, सऊदी अरब, तुर्की, इंडोनेशिया और इजिप्ट शामिल नहीं हो रहे हैं। वहीं 22 मई को श्रीनगर पहुंचे अन्य विदेशी डेलीगेट्स का एयरपोर्ट पर पारंपरिक वेशभूषा में कश्मीरी युवतियों ने स्वागत किया था। व्हाट्सएप पर भेजे गए मैसेज अब 15 मिनट तक एडिट हो सकेंगे। मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने सोमवार को इसका ऐलान किया। ये फीचर यूजर्स के लिए रोल आउट होना शुरू हो गया है। अगले कुछ हफ्तों में सभी यूजर्स को ये फीचर मिल जाएगा। एडिट करने के लिए मैसेज को लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा। इसके बाद मेन्यू में आए एडिट ऑप्शन पर क्लिक कर मैसेज में चेंज किया जा सकेगा। मैसेज के साथ में एडिटेड भी लिखा दिखाई देगा, जिससे मैसेज पाने वाले व्यक्ति को पता चल जाए कि इसमें बदलाव हुआ है। हालांकि इसमें हुआ बदलाव दिखाई नहीं देगा। व्हाट्सएप ने कहा कि जब आप मैसेज में कोई गलती कर दें या आपका माइंड चेंज हो जाए तो आप अपना मैसेज एडिट कर सकेंगे। इससे ग्रामर की गलतियां ठीक हो सकेंगी और मैसेज में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जोड़ी जा सकेगी। इससे यूजर्स का उनकी चैट पर कंट्रोल बढ़ेगा। पर्सनल मैसेज कॉल्स और मीडिया की तरह एडिट हुए मैसेज भी एंड टू एंड एन्क्रिप्शन से सुरक्षित रहेंगे। अमेजॉन के फाउंडर जेफ बेजोस ने नया सुपर यॉट खरीदा है। बीते दिनों बेजोस को उनकी गर्लफ्रेंड के साथ इस तीन मंजिला यॉट पर देखा गया। यॉट का नाम कोरू और कीमत लगभग 500 मिलियन डॉलर। इसे रुपए में कन्वर्ट करें तो ये 4000 करोड़ से ज्यादा होते हैं। ये दुनिया का टॉलेस्ट यानी सबसे ऊंचा यॉट है। इसमें तीन विशाल दो सौ उनतीस फुट के मास्ट्स लगे हैं। ये यॉट अकेले सेल पावर यानी हवा से चल सकता है। यॉट में पूल, बार से लेकर लॉन्ज और हॉट टब है। पिछले हफ्ते इस यॉट को मैलोर्का के आसपास मेडिटेरियन सी में क्रूज करते हुए देखा गया था। हर यॉट के साथ एक सपोर्ट वेसल होता है। इस यॉट के साथ जो सपोर्ट वेसल है उसका नाम एबियोना है। एबियोना में हेलीकॉप्टर डेक से लेकर ड्राइविंग डेक तक शामिल है।